अब बात करेंगे तो भारत की वर्ड के तीन देशों के अंदर वर्ड की टॉप तीन देशों के अंदर भारत का नाम यहां पर होगा अगर हम बात करें तो अब देखते हैं कि यहां पर पूरा मामला क्या है यह हम इसके अंदर समझेंगे यह बात की विकास यात्रा देखिए एक इवेंट के अंदर यह बोल रहें रुखने वाली नहीं है आप जानते हैं हमारे पहले टम की शुरुवात में भारत वर्ल्ड एकॉनोमी वे दस्वे नंबर पता अगर आप यह देखें लार्जेस्ट सबसे लार्जेस्ट एकॉनोमी बन गया है वर्ल्ड की और यह ट्रैक रिकॉर्ड के आदार पर मैं देश को यह वश्वायस दिलाने चाहूंगा कि तीसरे टर्म में दुनिया की पहली थीन एकॉनोमी में एक नाम भारत बी होगा इस तरह से प्रादन मंत्री ने इसके अंदर का है कि टॉप तीन एकनाम भारत का होगा चली है तो यहां पर हम देखते हैं कि 2022 की अंदर भारत ने क्या क ठीक है अगर हम देखें भारत का अभी का जो नम्बरिंग उस सबसे पर नमबर पर सब्सक्राइब और चाहिए यहाँ पर फिस्ट नमबर पर इंडिया है कि कहा जा रहा है आएमेफ की द्वारे यहाँ आपको बताऊंगा आगे चलकर कि कि दो हुजार सत्ताइस तक भारत जर्मनी और जापान को पचाड कर यहां पर थर्ड नंबर पर यहां पर खड़ा होगा मतलब चायना के बाद युनेटि स्टेट्स ऑफ अबरिका चायना के बाद भारत का यहां पर सबसे लाज़स्ट एकॉनमी रहेगा ठीक है यह चीज़ भी बोला कि हम पहले टम के अंदर हम फिफ्ट नंबर पर आ गया तीसरी टम में अब हम क्या करेंगे थर्ड नंबर पर यहां पर आ जाएंगे ठीक है अब हम इसको भी अनलाइस करेंगे कि भारत ने इतना तगड़ा ग्रोथ कैसे करा कि दस्वे नंबर से पांच्वे पाइ और यहां पर भारत आज इसके आपर जो कंट्रीज्टि थी पहले देखि यहां से उपर इटली और यहां पर ब्राजील फ्रान्स और यूटे तू इन तो इन coalition कों पच Twoap क्या क्या है कि यहां पर फ्स्ट नंबर पर श्याब आ चुके हैं ना तो हर बालोगुप अ गदर य तक ग्रोथ कर रहा है मतलब अगर 2014 के अंदर हमारी एकॉनमी रही होगी माले यह 100 रुपीस ठीक है और एक्जामपल तो 2023 के अंदर हमारी एकॉनमी हो जाती है 183 परसेंट यहां पर इंक्रीज हमने इस तरह से करा है अब यहां पर देखें तो अब और कंट्रीज ने किस तरह से कर रहा है तो अगर अपन सारी कंट्रीज की बात करें जो भारत की उपर थी इन सारी कंट्रीज की बात करें तो USA ने इसके अंदर 53 परसेंट का ग्रोथ करा ह यहां पर चाइना की बात करें तो चाइना ने 84 परसेंट का ग्रोथ करा है ठीक है यहां पर आप देख सकता है कि USA जो है उसने जो ग्रोथ करा है वह 54 परसेंट का ग्रोथ करा है और भारत ने जो ग्रोथ करा है वह 83 परसेंट का यहां पर ग्रोथ करा है तो भारत ने अगर पर ब्राजिल तो देखते हैं इन कंट्रीज ने कैसा ग्रोथ कर तो जैसे मैंने आपको बताए तर ग्रोथ करा 2014 से लेके 2000 अगर हम देखें 2022 तक ठीक है यूके ने कितना ग्रोथ करा यूके ने सिर्फ परसेंट ग्रोथ करा एंटाली ने अगर हम देखेंगे इसमें तो ग्रोव ने करा एंठेगने और ब्राजिल ने तो नेगटिव ली ग्रोव करा है मैंनस 15 तो भारत की ग्रोथ से ज़्यादा आप यहां पर देख रहे हैं बारत ने एक्टीटिरी परसेंट ग्रोथ कर यहां पर इसके आगे हम समझते हैं कि अब इसको इसमें अपोजिशन को क्या दिक्कत होगी प्रदान मंत्री मोदी जी ने ऐसे बोला कि हम मेरी जो थार्ट तम आएगी मतलब सब्सक्राइब यहां पर यहां पर जल्दी से अंड्रोल कर लिजिए और यह बी है जुलाइट 31 को पीस हाई को ने वाली है तो लाइब डीवी कोड यूज़ करकर आप यहां पर सब्सक्रेशन ले सकते हैं लाइब डीवी कोड से मल्टीपल बेनिफिट्स आपको यहां पर मिलेंगे वस्चु गैट दा सब्सक्रेशन थूदा लाइब डीवी कोड तो यहां पर आपको सारे यह बैनिफिट्स मिलेंगे प्लस मेरा परस्टनल गाइदेंस भी आपके लिए रहे चली इसी तरह से मैं अब ढ़रा हो जुलाइब 35 परसेंट करी फिस से पहले पहले आपको बढ़ा रहें जहां पर यह सारे टीचर यह पढ़ार है अगर आप ऐस प्लस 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 अप्सीशन सौनल को कॉंबसदों आपको व्हां पूरा सब्सक्रेशन मिल जाएगा किसी तरह से आप option कार्णिवाल भी चल रहा है अलग से option भी ले सकते हैं 7999 रुपीज के अंदर option आपको मिलेगा ncrt के कोई fan है कि ncrt हमको पूरा foundation बैच करना है तो 6 से लेकर 12 तक के ncrt यहां पर पढ़ाई जा रही है सब्सक्राइब करें तो अब आयमेफ ने कुछ प्रेडिक्शन करी थी आयमेफ ने पहले बोल जाता है जो मुद्रान मंत्री मोजी जी अभी गारेंटी दे रहे हैं आयमेफ पहले बोल चुका है कि अगर इंडिया की growth जो है अगर nominal भी रहती है न तो इंडिया थर्ड नंबर पर आना ही आना है देखे आयमेफ पहले प्रेडिक्शन कर चुका है और भारत का जो GDP रहेगा 5153 यूएस बिलियन डॉलर यहां पर यहां पर भारत का इसके अंद कि भारत की growth rate ज्यादा नहीं 9% 10% ऐसा नहीं तो यहां पर पोजिशन कह रहे हैं कि भी इसमें तुम्हारे आने से कुछ नहीं होगा कोई भी आए इतना रोत भारत करी लेगा और इससे क्या होगा इससे भारत का जो होगा वह economy जो होगा वह थर्ड नंबर पे तो वैसे ही आ आप क्या इंदर तो यहां पर देखिए आयम एफ से बोलता है कि भारत जो होगा इंडिया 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 तक रहेगा और यहां पर जर्मनी और जापान को जो GDP रहेगा ठीक है वह जो GDP परसेंट रहेगा वह सिर्फ 15% रहेगा रूजार तेसकी लेवल तो यहां पर यह देखा जा रहा है कि भारत का यह लोगा डैट विल आउसो इफेक्ट इस वन की यह जापान और जर्मनी को ऑवर का वहां जापन और जर्मनी को क्या कर जाएगा अट्र नंबर पर भारत आ जाएगा दोजार सटाइस के दर इस रिल इससे क्या होगा भारत लार्जेस्ट एकॉनिम बन जाएगा टुटावजेंट तक ऐसा पहले ही बोल चुका है अब यही दिक्कत कॉंग्रेस को है कॉंग्रेस यह बुड़ रहे हैं कि देखे जैराम रमेज जो है कॉंग्रेस के बोता है टीपिकल ऑफ मिस्टर मोधी चैना त मैं यह तो हो नहीं है मतलब इसको कोई टाल नहीं सब्ता अर्थमेटिकल लिए अगर हम देखें तो भारत तो 2007 इसके अंदर बन नहीं वाला है इंडिया से इमर्जान से वर्ल्स थर्ड लार्जेस्ट एकॉनमी इंडिस्टिकेट हैस बें प्रेडिक्टेट पर कॉएट सम कोई भी बनेगी तो कोई भी बने यह तो पहले से है कि जो होगा कि भारत जोगा 2027 अब आप यह कहेंगे यह तो थर लार्जेस्ट एकॉनमी बन जाएगा वारत पर इसके पीछे मोदी जी का तो खात है है अगर आप देखेंगे 2014-17 2014 से जैसे हम नहीं आपर डेटा बताए 2014 से लेकर 2022 तक भारत ने जो ग्रोध करी in 83% तक रोख करें तो को अब इसको रिलेटेवली हम देखते हैं मन.मोहन सिंग के टाइम पर अगर हम देखें तो मान.मोहन सिंग के टाइम पर यह जो ग्रोध थी उनका जो पीड़ था मन.मोहन सिंगा 2004-2014 तक प्योड़ था उसमें यहां पर आप देखिए कि हमारी जो ग्रोथ हुई है मोधी जी की बेड़ के अंदर अगर आपको यह भी देखना होगा कि मोधी गवर्मेंट की पेड़ में बहुत सारी चीजे ऐसी आई है जो कि क्या है जो की वर्ड पूरे वर्ड के अंदर बहुत ज्यादा शॉक्स लगें ठीक है और पूरे वर्ड की ही एकॉनमी डिक्रीज हुई है अगर हम देखें तो स्टार्टिंग के अंदर जैसे इंडियन एकॉनमी के अंदर डॉमस्टिक लिए तो हमने चेंज करे थे रिफॉर्म करे थे एकॉनमी को थोड़े विरेक लगे तो उसके बाद उबर दी उसके बाद हम देखेंगे रश्या युक्रीन का वार हो गया तो इन सब हैड़ी बिन्स के बावजूद भी हमने काफी अच्छी गुरूद करी है ऐसा अपन इसके अंदर कह सकते हैं तो इसके अंदर मैंने आपको पूरा फैक्च्छल एनलाइसेंस यहां पर दिया है प्ली झाल